स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Massab ki Pathshala में। इस वीडियो में हम देखेंगे कि स्टूडेंट मॉड्यूल में कक्षा दो से लेके आठ तक के बच्चों को आप कैसे ऐड करेंगे। कक्षा एक में पहले से ही ऐड स्टूडेंट आ रहा है तो उसको तो आप इजीली ऐड स्टूडेंट पे क्लिक करके detail भर के कर लेंगे, लेकिन दो से आठ तक के बच्चों को आप कैसे ऐड करेंगे। देखिए, सबसे पहले udise प्लस पे लॉगिन करेंगे। udise प्लस, यहाँ से हम udise प्लस पे गए, student database management system S D M S, यहाँ पे जाएंगे सिलेक्ट स्टेट उत्तर प्रदेश और गो करेंगे। यहाँ पे देखिए आईडी पासवर्ड डालेंगे अपना, जो भी विद्यालय का आईडी पासवर्ड है उसको आईडी यूजर आईडी होगी और पासवर्ड आपको ब्लॉक से मिला होगा, जो आपके मोबाइल नंबर पर टेक्स्ट मैसेज आया होगा उसको आप डालेंगे। कैसे इंपोर्ट करेंगे वो देखते हैं। प्रोग्रेस एक्टिविटी में जाएंगे और इसके बाद में जाएंगे इंपोर्ट मॉड्यूल में। इंपोर्ट मॉड्यूल में जाने के बाद में गो करेंगे। गो करने के बाद में देखिए स्टूडेंट PEN चाहिए आपको और बच्चे की डेट ऑफ बर्थ चाहिए, लेकिन हमें स्टूडेंट का एनरोलमेंट नंबर नहीं पता है, तो सर्च बाय PEN, यहाँ पे गेट PEN है, गेट PEN पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे बच्चे का आधार नंबर डालेंगे और ईयर ऑफ बर्थ डालेंगे तो हमें PEN पता चल जाएगा। जैसे मैं डालता हूँ, और इसकी डेट ऑफ बर्थ डालेंगे। इसमें पूरी डेट ऑफ बर्थ डालनी है आपको। अब हम गो करेंगे। देखिए अब बच्चे का detail आ जाएगा, स्टूडेंट बेसिक डिटेल्स आ जाएगा, बच्चे का नाम, gender, date of birth, PEN, student state code आ जाएगा, mother's name, father's name, Aadhaar number और नेम एज पर आधार, ये सारी चीज़ें आ गई। अब इसका आपको देखना है, जैसे कि इस बच्चे को हम क्लास थ्री में इंपोर्ट कर रहे हैं, जबकि प्रीवियस स्कूल भी इसका क्लास थ्री में था। लेकिन देखिए स्टूडेंट का स्टेटस क्या है, progression not done by school studied in assessment year 2022-23। तो पहले सबसे पहले वहाँ प्रोग्रेशन होनी चाहिए, क्योंकि उसकी प्रोग्रेशन नहीं हुई है तो इसलिए ये बच्चा यहाँ पर नहीं आएगा। तो सबसे पहले जिस स्कूल में पहले पढ़ा है वहाँ पे इसकी प्रोग्रेशन होनी चाहिए। प्रोग्रेशन में इसको वहाँ से, क्योंकि सेम क्लास में पढ़ा है तो इसका मतलब वहाँ पे एग्जाम नहीं दिया है उसने, या फिर हो सकता है कि रिपीटर हो, एग्जाम दिया हो, तो वहाँ से वो प्रोग्रेशन फाइनल करा के वहाँ पे आपको दिखवाना होगा कि ये बच्चा लेफ्ट विद टीसी है या लेफ्ट विदाउट टीसी है। देखिए प्रीवियस स्कूल detail आपको करना है प्रमोटेड, क्योंकि सेम क्लास में तो आप प्रमोटेड नहीं करेंगे।
Promoted without examination, discontinued before examination, repeater by choice. तो इसमें से कोई भी सिलेक्ट करेंगे, क्लास एलिजिबल आ जाएगी कि कौन सी क्लास के लिए एलिजिबल है। अगर वहाँ से पास हो गया होगा तो आप मार्क्स भरेंगे और number of days school attended भरेंगे, जितने दिन भी वहाँ पे अटेंड की होगी क्लास। और इंपोर्ट टू 2023-24 में इंपोर्ट क्लास जिसमें कर रहे हैं आप, अगर अच्छा तीन में बच्चा वहाँ पढ़ रहा है तो तीन में कर सकते हैं आप इंपोर्ट, या चार में कर सकते हैं। तो यहाँ पे इंपोर्ट क्लास का ऑप्शन आएगा उसके एज ग्रुप के हिसाब से, और इंपोर्ट सेक्शन आएगा और डेट आएगी एडमिशन की जो आपके विद्यालय में है, और उसके बाद में आप उसको इंपोर्ट कर पाएंगे। तो इस टाइप से आपको PEN के आधार पर बच्चे इंपोर्ट कर लेने हैं। उसके बाद में आपको सारे वही काम करने हैं जो आप पहले करते थे। देखिए, अगर आपका कोई भी क्वेश्चन और है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thanks for watching.